तो स्टार्ट करते हैं क्वेशन आंसर इस चाप्टर के चलिए सॉल्व करें क्वेशन बताईए आंसर फॉर्मिला मैं आपको बता देता हूँ कि एक फॉर्मिला जो था वो तो ये था कि वेव वेलोसिटी इस इक्वल टू वेवलेंथ इन्टू फ्रिक्वेंसी पहला फॉर्मिला तो ये था और दूसरा फॉर्मिला फॉर्मिला के सेंस नहीं कि फ्रिक्वेंसी होता है वन अपन टाइम पीरिड तो ये दो फॉर्मिले हैं और सारे के सारे क्वेशन इन्ही दोनों पे बेस्ट होंगे आप लोग ऑनलाइन आप लोग भी आँसर बताइए यहां पर हमें टाइम पीरिट भी आए टाइम पीरिए यानि की एक वेफ कंप्लीट होने में कितना टाइम लेती है और हमसे पूछा जा रहा है फ्रीक्वेंसी तो इसमें ये शेकेंड रिलेशन लगेगा तो बताइए आं आपन टाइम पीरिएड जिसमें टाइम पीरिएड सेकेंड में होगा क्योंकि फ्रीक्वेंसी का मतलब ही होता है कि एक सेकेंड में कितनी वेफ गई तो यहां पर टाइम पीरिएड हमें दिया हुआ है जो कि है 0.05 सेकेंड तो यही इसकी फ्रीक्वेंसी है लेकिन अभी ये तो इसको कंवर्ट करिए हर्ट में और हर्ट में कंवर्ट क्या मतलब कि इसको प्रॉप अनुम सॉल्फ करेंगे तो नीचे का डेसिमल हटाएंगे उपर जीरू आ जाएगा तो यानि कि 100 अपॉन 5 यानि कि 20 हर्ड्स कि इतना सिंपल तो था इसमें ताइम क्यों लग गया इतना क्लियर है इस सवाल अब की बार आएगा तो क्लिक कर लेंगे चले ठीक अगला करिए question एक sound की wavelength हमें दी हुई है और meters में दी हुई है आपको इसकी frequency calculate करनी है जब आपको इस sound की velocity भी बताई हुई तो velocity और wavelength दिया हुआ है frequency पता लगाना है और इसका relation इन तीनों चीज़ों का relation हम देख चुके हैं तो 3 में से 2 चीज़े दी हैं एक पता लगानी है और sound के questions में more or less यह होगा कि तीन चीज़ों में कोई दो चीज़े दी होंगी एक पूची गई होगी जानगी आया कुछ answer अच्छा value बताई frequency क्या होता है मतलब इन दोनों के relations में frequency क्या लिखेंगे velocity अपॉन वेवलेंथ लिखेंगे velocity is equal to frequency into wavelength वही वाली बात है तो frequency हो जाएगा वेलोसिटी उपान वेवलेंथ अब वेलोसिटी यहां पर क्या है 343 मीटर्स पर सेकेंड और यह सही यूनिट्स में है और वेवलेंथ है 1.7 इंटू 10 तो दी पावर माइनस 2 मीटर्स यह भी सही यूनिट में तो बस इसको सॉल्व करना है बताईया आंसर यह 10 तो दी पार माइनस तू नीचे वाला यह ऊपर चला जाएगा अच्छा देखिए यहां तक प्लियर है अब इसके बाद नीचे डेसिमल है 1.7 तो बेटर है कि हमें इसका डेसिमल हटा दें तो इसका डेसिमल हटाएंगे तो यहां पे भी हमें एक जीरो लगाना पड़ेगा अब 17 तू जा 34 जीरो जा 17 तू जा 34 फिर आएगा 3 फिर जीरो जा फिर उसके बाद फिर 1 टाइम और समधिंग कुछ ऐसा पॉइंट में फिर उसके बाद आएगा 201.6 और यहां पे है 10 to the power 2 तो इसको हम क्या लिख सकते हैं तू पॉइंट सम्थिंग के सेंस में हम लिखेंगे तो इसको हम लिखेंगे डेस्मल को इधर ले आई है यह वाले डेस्मल को एक पॉइंट दो पॉइंट तो यानि कि इसमें एक डेजिट के बाद डेसिमल आएगा और फिर जितना भी यूनेट्स तेंट वी पावर में तो यह अगला क्वेश्चन करिये आप साउं टंड करता है आडक शपिड़ ऑफ 3 30 meters पर सेकेंड आपको वेवलेंथ बतानी है जब फ्रीकेंसी दे रखते हैं 550 हल्स वही क्वेश्चन है बस पिछली बार wavelength और velocity दिया था frequency पूछा था अब की बार wavelength पूछ लिया है velocity और frequency देखे सही है इसका answer है 0.6 वही चीज velocity is equal to wavelength into frequency तो wavelength हो जाएगा velocity upon frequency velocity है 330 meters per second और frequency है 550 hertz तो इसको आप solve करेंगे तो आएगा 0.6 meters चलिए अगला करिए एक sound है जो की 1500 waves बनाता है in 3 seconds अब कहा गया है if distance covered by a compression and adjacent rare fraction इसका distance 68 centimeters है तो आपको find करना है frequency, wavelength and velocity of sound अच्छा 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 फिफ्टीन हंड्रेड वेव्स इन 3 seconds तो frequency कितना होगा अच्छा अच्छा नीचे क्या देख रहा हूँ अच्छा सवाल कर रहो क्या पिशला समझ में आया था नहीं समझा तो पूछ लेने दुबारा बताऊंगा और in fact ये भी वैसा ही type का सवाल है क्योंकि वही चीज़ें तीन में से दो चीज़ें दी हैं एक नहीं पूछी है तो ये वाला सवाल जैसे है इस सवाल में कहा जा रहा है कि ये 1500 वेव्स बनाते है तीन सेकेंड में 1500 वेव्स गुजरती हैं तीन सेकेंड में और फ्रीक्वेंसी के बारे में हम जानते हैं ये फ्रीक्वेंसी उस चीज़ को कहते हैं कि एक सेकेंड में कितनी वेवेव गुजरती है एक सेकेंड में जाहिर सी बात है कि 500 वेव् गुजर रहेंगे हम कह सकते हैं कि इस साउंड सोर्स की फ्रीक्वेंसी क्या है 500 फ्रीक्वेंसी पता चल गया अब यह जो point है यहां से हमें wavelength पता चल जाएगा वेवलेंद कैसे पता चलेगा किसी भी साउंड वेव में जो एक कम्प्रेशन आता है और कम्प्रेशन का जस्ट एडजेसेंट रेयर फैक्शन पहले तो वेवलेंद निकालेंगे वेवलेंद का फॉर्मिले से यहां नहीं निकल पाएगा यहां पहले में इस वेव्यक्रीशनsted में सिर्फ वेवलेंद दिया है और हमें कुछ भी नहीं दिया है तो तीन चीज़ों में एक चीज दी है दो चीज़ें नहीं दी है रॉसरी एक भी चीज दी होती तो आंसर निकल आता लेकिन वो जो दूसरी चीज है वेवलेंथ या वेलोसिटी इनमें से वेवलेंथ निकालने की यह है कि आप वेवलेंथ यहां से निकाल सकते हैं distance covered by a compression and adjacent rear factor is 68 cm अब जैसे यह है sound wave इस चीज को हम कहते हैं compression यह जो लो प्रेशर एरिया है लो डेंसिटी एरिया यह है रेयर फैक्षिन तो compression और रेयर फैक्षिन के बीच की दूरी 68 cm है तो वेवलेंथ कितनी होगी वेवलेंथ क्atta हुथ हुथ है इनके टरूम से बता हूए कि असके से तर्म से क्या होता है क्रश्ट्फ क्रस्ट्रम या तो फिर टॉटू टॉट्रॉय यह तो transverse हो गया, longitudinal के sense में एक compression दूसरे compression के बीच में यह wavelength हो गया, यहाँ पर हमें compression और rarefaction के बीच में दिया है distance, तो wavelength कितना होगा, पता नहीं, answer मुझे नहीं पता है, तो देखे frequency हमें पता है, wavelength पता है, तो हमने part A कर लिया, part B कर लिया, तो velocity क्या होगा, velocity करते हैं, velocity होगा, lambda into frequency, तो lambda है 136 cm में जिसको हम meters में convert कर देंगे, अब ये चीज हो गई meters में, और frequency क्या है, 500 hertz, तो आप ये 2-0 चले गए यहाँ से, 2-0 चले गए यहाँ से, तो यानि कि 136 into 5, 5, 6, 30, 3, तो 5, 3, 15, 18, 6, 80 meters per second करीब, ठीक है, clear है सवाल, तो पहली चीज इस सवाल में ये वाला ध्यान रखियेगा, कभी भी इस तरीके से आ जाए, कि frequency इस वाले form में बताई जा सकती, 500 hertz की जगा ये बोला जा सकता है, कि वो 8,000 waves निकल रही है, 10 second में, तो एक second में, obviously 800 waves निकली है, तो frequency में कैसे आपको अलग लवजों में बोल सकते हैं, आप confused हो सकते हो, और दूसरी चीज, ये distance by a compression and an adjacent rare fraction, इसी चीज को दूसरे लवजों में करने के लिए, और भी तरीके से आपको घुमा सकते हैं, कि जैसे compression and next compression बोल दिया, तो वहाँ पे lambda की value 68 हो जाएगी, compression and adjacent compression यहाँ पे lambda y2 की value ये है, compression and the next rare fraction अगर बोल दिया, next rare fraction, तो यानि कि compression, rare fraction, फिर compression, फिर rare fraction, फिर rare fraction, तो ये एक lambda हो गया, और ये हो गया lambda by 2, तो 3 lambda by 2, और इसके उपर तो नहीं जाएंगे, लेकिन अगर जाते भी हैं, नाइंत के लेवेल पे वैसे नहीं जाएंगे, लेकिन जाते भी हैं तो तरीका आपको पता है, तो compression and the next rare fraction, वो 3 lambda by 2, चलिए अगला question, जो लोग online है, आप लोग भी answer देते रहें, velocity of sound, बिजली कड़ती है, और आपको 4 second बाद उसकी आवास सुनाई देती है, तो कितनी दूरी पे बिजली कड़ती है, यह बहुत easy question है, बस lightning का नाम दीश में डाल दिया है, तो शाएक कुछ नया सा लगए, लेकिन यह बिलकुल वही bicycle and car and bus, सीधा simple सवाल distance time speed वाला है, बिजली कड़ती है, तो यहां से आवाज निकलना शुरू होगी, और 4 second लगेगा आप तक आने में, तो time दिया है 4 second और velocity दिया है, मतलब 330, मीटर पर सेकंड, यानि कि हर सेकंड वो 330 मीटर चलेगी, तो 4 second में कितना चलेगी? 330 x 4, 1200, 1300, 1500, 1400 आसपास आएगा कुछ, इतनी दूरी पर बिली कड़की है, तो यहार सेकंड में आप पर पहुंची है, इस speed से, 1320 करिए, चले अगला करिए, एक पहाड़ है, एक पहाड है, आपने ताली बजाई, तो आवाज पहले आपके हाथो, से पहाड तक जाएगी, पहाड से टकरा के फिर वापस आएगी, और आपको 4 second बाद वो आवाज सुनाई दूए, तो यानि कि आपके हाथ से लेके पहाड तक जाने में कितना टाइम लगेगा उसे? जाके वापस आने में 4 second लगा, तो जाने में कितना लगा? ठीक है, speed दोनों time same है, और velocity आपको दे रखी है, कि एक second में sound साड़े तीन मीटर चलता है, तो दो second में कितना चलेगा? और यह जो हमने यहाँ पे logic किया, और जिस तरीके से इस question को solve किया, यह mountain है, आपने वजाई, तो यहाँ से यहाँ जाने में, और फिर से वापस आने में, 4 second लगा total, तो जाने जाने में 2 second लगेगा, तो यह जो logic यहाँ पे है, यही logic लगेगा, जब आप sonar और base of the sea की बाइ तो जैसे अगला question करते है, एक sonar device है, यह ultra sonar waves चोड़ते हैं, the waves are reflected from the bottom of the sea, उपर जहाँ से, समंदर के bottom पे इन्होंने sound रोड़ा और यहाँ से reflect होके वापस आया, और यह इस चीज़ को detect करते हैं, और इस total journey में 4 seconds लगा, 4 seconds to get reflect sound, और आपको यह भी कहा गया है, दूसरी बात जो बताए गई है, वो यह बताए गई है कि velocity of sound in water, यह है 1500 meters per second, तो बताएए depth of sea क्या होगा, 3000 meters, एक जवाब आया है, सही है, 4 seconds लगा नीचे तक जाने में और वापस आने में, तो यानि कि सिर्फ नीचे जाने में 2 seconds लगा, और velocity है 1500 meter per second, यानि कि 3000 meters की गहराई है, अब अगला सवाल यह है, numericals basically हो गया है, एक एक type सबके, अब mcqs करते हैं कुछ, यह जो ultrasonic sounds होते हैं, यह penetrate करते हैं, अंदर भुशते हैं, तो इसका reason क्या है, यह बहुत speed होती है इन में, यह high speed की वज़े से अंदर यह penetrate कर पाते हैं, यह high frequency की वज़े से अंदर penetrate कर पाते हैं, यह इनका wavelength बहुत जादा होता है, high wavelength और यह तो फिर high amplitude, मताये, A, B, C या D, ultrasonic waves इतना penetrate क्यों कर पाते हैं, तो एक जवाब आया है, A का D, आयूशी का, और कोई जवाब, D गलत जवाब है, और try कर यह है, due to their high frequency, तो जनी ज़्यादा frequency होगी, उतना ज़्यादा penetration होगा, और इसी वज़े से जो, मतलब जो ultrasound दिखाते टाइम भी मैंने उसके जिक्रिक, कि और clearer आपको image चाहिए, तो और ज़्यादा frequency के sounds उन्होंने किये, तो इसका सही जवाब है, high frequency sounds है, इस वज़े से बहुत ज़्यादा penetrate कर पाते हैं, इसके बाद penetrate मतलब अंदर घुसना, जैसे कि यह चीज ultrasound machine जैसे body में लगाते हैं, तो यह हमारे body के अंदर तक चले जा रहे हैं, तो इस चीज को कहते हैं penetrate करना, चार devices आपको बताई जा रही हैं, जिसमें से आपको बताना है कि कौन सा device है, जो की reflection of sound के बदालत नहीं चलता है। एक बतान रहे हैं, जो को बताना है जो कि इस दो बाइना है। कि अ रहे हैं, जो कि अ हैं, आपको अ जो को बहाईन है। और कोई जवाब जान दी तो स्टेथोस्कोप हाइड्रोफोन साउंड बोल्ड और मेगाफोन तो स्टेथोस्कोप रिफ्लेक्शन और साउंड पे चलता है साउंड बोल्ड भी रिफ्लेक्शन और साउंड पे चल रहा है मेगाफोन भी रिफ्लेक्शन और साउंड पे हाइड्रोफोन एक चीज़ है जो रिफ्लेक्शन और साउंड पे नहीं चल रहा है यह सिर्फ साउंड को एब्जॉब करके डिटेक्ट कर रहा है हाँ यह बात अल कि जैसे दुश्मन देश की सम्मरीन है सम्मरीन पानी के नीचे है तो दिखाई नहीं देखी कि कहां है तो यह जो उपर एरोप्लेइन होते हैं वह इस तरीके का हाइड्रोफोंस उपर से नीचे ड्रॉप कर देखा वोकल कॉल्ट्स ऑफ राइनोसेरस जो राइनोसरस जानवर होता है इसके वोकल कॉल्ट्स कौन से फ्रीक्मेंसी के साउंड्स जनरेट कर पाते होंगे तो फाइफ किलो हर्ट्स त्वेंटी फाइफ हर्ट्स या टैन हर्ट्स या फिफ्टीन थाउजन हर्ट्स क्यूं? तो राइनोसरस हो गया, एलिफैंट्स हो गया, यह सब इंफ्रासोनिक एग्जाक्ट टर्म हैं का तो हूमन्स बीस हजार हर्ट्स या यू के लिजे बीस किलो हर्ट्स से लेके बीस हर्ट्स तक हूमन्स की रेंज है, इसके नीचे सब इंफ्रासोनिक हैं तो अगर इसमें राइनोसरस आजाए या एलिफैंट आजाए तो यह सब के सब इंफ्रासोनिक हैं कि इनकी हमें आवाज आज सच नहीं सुनाई देती मतलब चेंगाडते हैं तो अच्छा खासा पॉर्शन इनके और्डिवल रेंज में आ जाता है लेकिन बहुत सारी आवाजें यह इंफ्रासोनिक में निकालते हैं कि हमें समझ नहीं आएगा जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स में जो नोट जो होता है यह किस चीज को सिगनिफाय करता है यह मिक्स्चर ओफ और यह तो फिर यह अनप्लेजेंट वोईसेज को कहता है क्या कह रहे थे हैं मिक्स्चर ओफ फ्रीक्मेंसी जोर और कोई आंसर नोट जैसे गिटार के होते हैं तो नोट होते हैं अलग-अलग कॉल्स और नोट तो यह नोट आक्शुली कहा जाता है सिंगल फ्रीक्वेंसी को इस नोट पे बजाएए आप इस नोट पे बजाएए सिंगल फ्रीक्वेंसी को नोट कहता है इन में से जैसे इन में से कौन सी ऐसी चीज है कि जो की प्रोड्यूस कर सकती है बोथ लॉंगिट्यूडनल वेव्स भी प्रोड्यूस कर सकती है और ट्रांस्वर्स वेव्स भी प्रोड्यूस कर सकती है तो एक्जाम्पल्स वाटर अकलब अप्शिन्स वाटर या टीवी ट्रांस्मिटर या स्लिंकी या ट्यूनिंग फॉर्ट पताइए टेंथ किस चीज में प्रांस्मिटर इस लिंकी स्प्रिंग जैसी जो चीज होती है लंबी सी इस लिंकी वज़ाओ यह मैं दिखा भी चुगा हूँ ऐसे आप लोग को इस लिंकी आप लोग को दुबारा से दिखा हूँ यह है इस लिंकी इस लिंकी को आप यू यू करने लग जाएं तो एक रसी के जैसा बनने लगत रहेगा तो यह लॉंगिट्यूडनल वेव्स जिसमें सिफ कंप्रेशन और यह उपर नीचे नहीं हो रहा है कुछ और इस लिंकी को आप उपर नीचे कर दें तो उपर नीचे भी हो जाएगा हमारे पास वैसे लिंकी का वीडियो इसमें शायद नहीं है ट्रांसवर्स वेव्स बनाते हुए नहीं है लेकिन वही चीज़ कि आप इसी चीज़ को ऊपर नीचे कर दें तो यह ट्रांसवर्स वेव्स हो जाएगा और ट्रांसवर्स वेव्स यह ऐसे बनेगा तो लिंकी को आपने यू यू किया, तो compression rare fractions, लिंकी को ऐसे किया, तो ऐसे वाले transverse waves, कि वो उसमें उपर नीचे बस हो रहा है, बाल्ट किल मोशन, और TV transmitters और ये सब चीज़ा अगर water के sense में देखा जाए, तो water क्या था? Transverse waves बनाता है water, water कभी भी longitudinal waves नहीं बनाता है, कि आप water को जैसे touch करते रहें, तो जितने ripples बनते हैं water में, वो सब transverse होते हैं, वो बस ball अगर आप डाल दें, तो ball यू यू नहीं होगा, ball उपर नीचे होगा, जैसे लहर आती है, तो जहाज उपर जाता है, वहीं लहर चली गए, वहीं है, फिर से लहर आई, फिर उपर चला गया, फिर वहीं उपर रह गया, तो पानी में सिर्फ transverse बनेगा, तिर्फ वह उपर नीचे, उपर नीचे होता रहेगा, और 3-V transmitters, ये electromagnetic waves के जैसा ये होता है, transmit करते हैं, तो ये भी transverse waves है, electromagnetic waves जितनी हैं, ये सब के सब transverse ये उपर नीचे इस टाइप से करेंगा, तो आगे पीछे, ये सिर्फ sound में होता है, ये जैसे slinky में होता है, और fork भी यूँ करके था, तो अगर आप इस sense में देखे, fork को, तो उपर नीचे हो रहा है, वो यूँ यूँ नहीं हो रहा है उसमें particles, particles उसमें उपर नीचे हो रहा है, अगर किसी हार्मोनियम का, pitch of a note, हार्मोनियम का, लोवर कर दिया जाए, तो वेवलेंथ पे क्या असर पड़ेगा, तो वेवलेंथ घट जाएगी, या पहले कम होगी, फिर बढ़ जाएगी, या अब जिवलेंथ बढ़ ही जाएगी, या तो फिर सेम रहेगी, pitch लोवर कर दिया, कैसे, विच क्या चीज होती है, पिच बढ़ाना यानि की frequency बढ़ा देना, pitch कम कर देना, इसका मतलब आप frequency कम कर रहे हैं, जो वेव ऐसे जा रही थी, pitch कम कर देने का मतलब वो वेव अब थोड़ा सा ऐसे हो जाएगी, तो frequency हमने कम कर दिया, तो वेव लेंथ बढ़ेगा, इसका आंसर है 11th का C, तो वही चीज यही सवाल अगर से frequency और वेव लेंथ आता तो आप पकड़ देते, पिच बोल दिया, बस थोड़ा सा ये complication किया, तो pitch कम होने का मतलब frequency कम हो रहा है, और pitch बढ़ने का मतलब frequency बढ़ रहा है, आवाज पतली होती जा रही, यानि कि pitch बढ़ता जा रहा है, ठीक है, चलिए, एंड करते हैं आज का session, हमने basically सारे तरे के numerical इसके कर लिये हैं और mcqs भी जो खास खास थे वो कर लिये हैं, बाकी जो ऐसे जो simple वाले mcqs हैं वही बस बचे हैं कि जो बहुत ही easy type के हैं, कि maximum speed किसमें होगी, चार option दे दिये हैं और obviously sound जो solid होगा उसी में होगी, तो ऐसी type के सवाल बस बचे हैं कि displacement क्या है, एक figure दे दिया तो इसमे amplitude क्या है, wavelength क्या है, तो easy type के सवाल बचे हैं बस, चले ठीक, end करते हैं,